कल्यू कमिशनर साहम यहां सब को जो के द artati सिए इतने घपराय हो क्यों क्या बताओ कमिशनर साहम मारा तो जीना मुश्किल हो गया है घर में टेलीफोन की गंटी नहीं, मौत की गंटी बजे है कोई गुंडा बार बार फोन करके दमकी देवे है कि मनने एक करोड रुपया रोकडा दे दे नहीं तो तारे बेटे को उठा के ले जाओंगा उसमें मारे को 24 गंटी की मौलत दी है कल किसी वक्त भी फोन करेगा ना रात को नीद आवे है ना दिन को चैन मारे गर में पुलिस का पैरा बचवा दीजिए कमिश्टर साब घबराओ नहीं रतन से हमारे होते हुए कोई तुम्हारे बेटे की परचाई को भी नहीं चू सकता इंस्पेक्टर विजे ये सर फोरण इनके लिए पुलिस प्रोटेक्शन का इंतिजाम करो सर बहुत बहुत धन्यवाद कमिश्टर साब इंस्पेक्टर साब जड़ा जल्दी इंतिजाम करवा दे न अब मैं जाके भोले नाथ के मंदर में परसाद चड़ाओंगा राम राम ये इंस्पेक्टर वो खत्रा है जो दिन बदिन हमारी तरफ बढ़ता आ रहा है इसे अपना दीवाना बना ले जब तेरी दिवानगी में ये मस्थ होकर जूमने लगेगा तो मेरे आदमी इसकी मौत बन जाएंगे आप बिलकुल सही कह रहे हैं बिग मैं लेकिन वर्दी वालों को मारना इतना आसान नहीं है जाने मन मौत बिलकुल आसान हो जाएगी जब दुच ऐसी खुबसूरत लड़की उस पर अपने जुल्फों का जाल डाल देगी रप्तान प्रिंसिपल बेवकुफ बिग मैं को मारना इतना आसान नहीं यह देख बुलट प्रूफ जैकेट तु जोश में होश कवा बैठा है प्रिंसिपल खन्ना तु मेरी मौत बनकर नहीं बलके खुद मौत के मूँ में चलाया है मेरे जिन्दा रहने के लिए तेरा मरना बहुत जरूरी है प्रिंसिपल खन्ना की लाश हमारी बैठक में पड़ी है इसे गारी में डाल कर पाड़ी के नीचे फैंक दो ताकि इसे एक्सिडेंट का केस समझा जाए विजे साहब बलो करीना पर कड़ी नजर रखो और मालूम करो कि ये इस्पेक्टर विजे करीना के लिए साहब कब से बन गया प्यास तो हम बुझाएंगे आज अच्छा हुआ के तू यहां चली आई अब तेरी बेहन के बतले तेरा फर्ज है के तू हमारा दिल बहलाए हमारा ख्याल रखे एक बार मुझे छोड़ दे फिर देख मैं क्या करती हूं करए खर्चेंपानी की परवा मत कर एक बार मेरी बात माले विखमी राज करेगी जार अ और पर अब तेरा स्दुनिया में रखा ही क्या है ठीरी बेहन का बॉइफरंट मेरी कई शीज में था देरा बॉय पॉलिस की के अज़मे है और तू अब मेरी कदमे आजा ठरखे मुझे खब खबूर है, राम खोड, जाम टिर है आँ इन रूप सुना है, जब इनसान के सामने उसकी मौत आती है, तो उसे पहचान लेता है ताजुब है, तुमने हमें नहीं पहचाना तारी बातों से धरिंदगी की बद्वो आ रहे हैं एक बाद सुन लो हम वो मर्द हैं जो मौत का स्वागत महमान की तरह करते हैं नाम कहा है तुम्हारा नाम सुनोगे तो कांपने लगोगे क्योंकि जलजले का दूसरा नाम बिग मैन है तो आप हैं बिग मैन वही बिग मैन जिसका महरा मुस्पिट कर गया है मेरे पिटे हुए मौरे ने बताया कि तुम मुझसे मिलने के लिए बहुत बेचैन हो इसलिए खुद अपने पैरों पर चल कर मैं तुम्हारे पास आया हूँ लगता है चल कर वापिस जाने का इरादा नहीं है तुम्हारा तमसलजला नहीं जलाद हो इसने स्कूल के बच्चों को माटा ला प्रिंसिपल की बहन को खत्म कर दिया प्रिंसिपल की भाण जी की इजज़त लोट ले तुने उस देवता के हंसते खेलते संसार को जाड़ा तुम संसार वाले भी अजीब प्राणी हो देवताओं को धर्ती पर गुला कर खामखा उन्हें कश्ट भोगने पर मजबूर करते हो अरे भाई देवताओं की जगा धर्ती पर नहीं उपर होती है इसलिए उस देवता को उपर भीजने का इंतजाम मैंने कर दिया है यह सुई देख रहे हो इसमें जहर है प्रिंसिपल के शीर में चुपते ही वो संसार के सारे कश्टों से मुक्त हो जाएगा और ये मुक्ती तुम खुद उसे अपने हाथों से दोगे मुक्वास बनकर हरामजादे मेरे होते हुए तुम उसका कुछ नहीं बिगाच सकता खुबरदार मेरी लिशा को खराश भी आई तो भाड़ के रखतूंगा सुनो अपने बेटे की आवाज बजा बजा ममे बबबा यह लग मुझे मार रहे हैं बजा मेरा मुन्ना मैं आपके आगे हात जोड़ती हूँ मेरे मुन्नी को कुछ मत कीजे उसके बदले मेरे जानने लिजे मेरा मुन्ना अहम सब पर्मो धर्मा, हम तो किसी को नहीं मारना चाहते, मरने और मारने का फैसला तुम्हारे पती के हाथ में है, अपने पती से कहो, के प्रिंसिपल साहब के ऊपर, इस जहरीली सुई का इस्तमाल करे, तुम्हारा मुन्ना बच जाएगा अगर मेरे मुन्ने को कुछ हो गया, तो मैं अपनी जान दे दूगे, अपनी जान दे दूगे, उसे मार दाले, इसाथी को मार दाले, तुम्हारे होते हुए, मारे जिगर के टुकड़े को बिग मैन उठा के ले गया, क्या कह रहे हैं तुम्हारे हुए, मैं सच कह रहे हूँ, और फिरौती में वो बिग मैन पांच करोड रुपया मांगे है अरे पांच करोड तो क्या, मैं तो पचास करोड दे दू लेकिन उसकी दूसरी शर्त मैं कभी न मानू वो कहवे है के रोकडे के साथ साथ प्रिंसिपल खन्ना को भी साथ लेकर आओ अब आप ही बताओ कि मैं एक शरीफ आदमी की जिंदगी को दौपर कैसे लगा दू अगर खन्ना साथ का राम नाम सत्त हो गया तो मैं तो कहीं मू दिखाने के काबिल नहीं रहूँगा कमिशनर साथ अब आप ही मुझे इस परिक्षा की आग में जलने से बचाईए ना इस परिक्षा की आग में तो हमारा डिपार्टमेंट भी जल रहा है रातन सेट उस बिग मैन ने हमारे सब से काबिल और होनहार इंस्पेक्टर विजे और उस रेंट करीना को भी आगवा कर लिया है और उनके बदले में हथ्यारों का जखीरा चाहता है आए आए राम बली करे अब क्या होगा अनके मनने तो समझ में नहीं यह आँए कि ये खुफिया मीटिंग चल रही है कि क्या है? ये है क्या? ओ साले बिग मैन को कैसे पता-चला के हमारी खास मीटिंग चल रही है मनने तो लागे हम में से जरूर कोई आस्तीन का साप है जो छुप छुप के हमारे खिलाफ जैरुगल रहा है कौन है वो कमीना, कौन है वो गद्दार जो बिग मैन के आदो भिका हुआ है कौन है वो, तुम हो, तुम हो, तुम हो, या मैं हूँ कुछ रहा है। कमिटर साब, अब तो मेरा आप लोगों पर से परोसा उठता जा रहा है। अगर मेरे बेटे को कुछ हो गया, तो राम कसम, मैं आप में से किसी को माफ ने करूँगा, किसी को भी माफ ने करूँगा। रिलाक्स सेट जी, रिलाक्स, शांत हो जाए। और धीरच से काम लीजिये, आपके बेटे को कुछ नहीं होगा। बस आप रुपया और हत्यार लेकर प्रिंसिपल साब के साथ उनकी बताई हूँ जगा पर चले जाए। नहीं भाया, यह तो मारे से नहीं होगा, मनने तो बड़ा डर लागे है। डरो नहीं रतन सेट, उनकी जिंदगी बचाने का सिर्फ यही एक तरीका है। मेरा दिल तो दोगडी की तरह धक धक धड़गे है। भायो, मैं ठहरा बिपारी आदमी, मेरे को जोखम की आग में क्यों धकेल रहे हो आप लोग। सेट जी, मैं जैसा कहता हूँ आप वैसा कीजिए। पूरी पुलिस फोर्स आपके साथ है। मैं सब संभाल लूँगा। प्रिंसिपल सहब। प्रिंसिपल सहब। तुम। अरे जर संभाल के। प्रिंसिपल सहब, तारी बाद जी के साथ साथ मारे बेटे को भी बिग मैन उठा के ले गया। दोनों की जान बड़ी खत्रे में है। यह बिग मैन कितना कमीना आदमी है। यह तारे से बढ़कर और कौन जाने है। जो कहता है वो कर दिखाता है। कमेशियर साब यह। ना, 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 ऐसा न करना प्रिंसिपल सहाब। मैं तारे हाथ जोडता हूँ। तमने पहले भी उसके साथ कक्रानी की कोशिश की थिया। और उसने तारे सारे खांदार का सत्यानाज कर दिया था। अब वक्त बरवाद बत करो, मेरे साथ चलो। आप तो जानते ही हो बिग मैन को। वो बहुत जालिम है। बहुत ही जालिम है वो। जो कहता है कर दिखाता है। प्रिंसिपल सहाब, प्रतन से ठीक कह रहे है। आप घबराये मत। पुलिस बराबर आप दोनों पर निगरानी रखे रहेगी। इस बार हमारे बिचाय हुए जाल में बिग मैन चुहे की तरफ फंस जाएगा। देखा प्रिंसिपल, किस तरह पुलिस के चक्रव्यू से निकाल कर ये बिग मैन तुझे मौत के मूँ में ले आया है। ना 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 इस तरह परकटे परिंदे की तरह फड़फड़ा कर अपनी ताकत जाया मत कर। इसे संभाल कर रख। क्योंके मौत से पहले अभी तुझे कई बार तडपना है। तडपना तो तुझे पढ़ेगा बिग मैन। उस मचनी की तरह जिसके दरिया का सारा पानी अचानक उसका साथ होड़ जाता है। और अगर खुद उस तरप से बचाना चाहता है तो अपने आपको कानून के हवाले कर दे। क्योंकि अगर कानून के रखवाले तुझ तक यहां पहुच गए ना तो तेरे चिथड़े चिथड़े उड़ा कर रख देंगे। यहां जो भी आएगा कुत्ते की मौत मारा जाएगा। क्योंकि इस वक्त पर है वहां सिर्फ बिग मैन का कानून चलता है। और बिग मैन के कानून के सामने, तुम्हारे ईश्वर का कानून भी नहीं चले गा। यह ऐईश्वर का कानून ही है कि मौत तेरे सर पर मंड़ा रही है और तुझे नजर नहीं आ रही। क्योंकि तू उन पापियों में से है, जिनका धर्म सरफ पैसा ही होता है, और पैसे की खातिव अपनी मा, बिटी और बेहन क्या देश तक को दाओं में लगाने को नहीं हिचकी चाते जब खुद पर चोट लगती है तो सिस्कारी निकली आती है तूने वो कहावत तो सुनी होगी बिग बेहन बिया बुझने से पहले बहुत फड़ फड़ाता है अब तू भी उसी कागार पर पहुँच चुका है तेरा विनाश अब निश्चित ही है विनाश मेरा नहीं विनाश उन लोगों का निश्चित है जो बिग मैन के रूप को जानते हैं पहचानते हैं और उसके बाद जिन्दा रहेगा रतन सेट एक शरीफ इजददार बिजनसमेन और लोग ये कभी नहीं जान पाएंगे कि बिग मैन और रतन सेट एक ही सिक्के के दो रूप है बिग मैन उनी भेड़िये रूप बदल लेने से बदन की बदल थी अब भी वक्त है अपने आपको पुलिस के हवाले कर दे जाड़ आप रसी जल गई परपल नहीं गया शेर की खार में आकर शेर कोई धमकाते हो भून लाने उसे